नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. Mukesh Sahani क्या करेगा, यहाँ पर सीएम का रिश्तेदार बैठा है, ये बातें कहना थाना अध्यक्ष को काफी महंगा पड़ गया है। देखिए, बीते दिन भी हमने आपको बताया था कि कैसे एक थाना अध्यक्ष का ऑडियो वायरल हो गया था, जिसके बाद खूब हंगामा भी हुआ था। आपको बता दें कि अब इसको लेकर Gaya Police भी एक्टिव हो गई है। Gaya Police ने बड़ा ट्वीट किया है, बड़ा आदेश जारी किया है और बड़ा एक्शन, बड़ी कार्रवाई हुई है उस थाना अध्यक्ष पर। पूरा मामला क्या है तफसील के साथ आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं। देखिए, दरअसल गया जिले के आमस थाना के थाना अध्यक्ष इंद्रजीत का गाली गलौज का एक ऑडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा था। वीआईपी के प्रखंड अध्यक्ष अनिल कुमार अपनी बाइक की चोरी होने के केस की जानकारी लेने आमस थाना पहुंचे थे। थाना अध्यक्ष वहां पर आग बबूला हो गए थे, इतना गुस्से में आ गए थे कि उन्होंने पूर्व मंत्री मुकेश सहनी पर भी जमकर अभद्र भाषा का प्रयोग किया था, जिसके बाद आपने देखा था कि उनका गाली गलौज वाला ऑडियो भी वायरल हो गया था। देखिए, मैंने आपको शुरू में ही बताया है कि अब इसको लेकर Gaya Police एक्टिव हो गई है। Gaya Police ने बड़ा एक्शन लिया है, बड़ा ट्वीट किया है। देखिए, वो ट्वीट भी आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या कुछ लिखा गया है इस ट्वीट में वो भी देखिए। देखिए, साफ-साफ लिखा हुआ है कि पुलिस निरीक्षक इंद्रजीत कुमार थाना अध्यक्ष आमस थाना गया को मौखिक निर्देश अनुसार तत्काल प्रभाव से पुलिस केंद्र गया वापस किया गया है। बस इतना ही नहीं, देखिए और भी लिखा हुआ है, पुलिस निरीक्षक इंद्रजीत कुमार थाना अध्यक्ष आमस थाना गया के द्वारा अभद्र भाषा का प्रयोग करते हुए वायरल ऑडियो को गंभीरता से लेते हुए पुलिस महानिरीक्षक महोदय गया से नियम अनुसार निलंबन एवं अनुशासनिक कार्रवाई करने हेतु अनुशंसा की गई है तथा पुलिस निरीक्षक इंद्रजीत कुमार थाना अध्यक्ष आमस थाना गया को मौखिक निर्देश अनुसार तत्काल प्रभाव से पुलिस केंद्र गया वापस किया जाता है। बड़ा एक्शन हो गया है, बड़ी कार्रवाई हुई है। कार्रवाई क्यों हुई है वो भी हमने आपको बताया है। और देखिए, इसको लेकर अब वीआईपी की भी प्रतिक्रिया सामने आ गई है। वीआईपी के राष्ट्र प्रवक्ता ने भी ट्वीट किया है, उन्होंने Facebook पर पोस्ट भी डाला है और साफ-साफ लिखा है कि गालीबाज दरोगा पर गया एसपी और Gaya Police ने किया कार्रवाई। देखिए, बड़ा ट्वीट हो गया है बड़ा एक्शन भी हो गया है। थाना अध्यक्ष पर डंडा क्यों चला ये भी हमने आपको बता दिया। हंगामा क्यों बरपा है ये भी हमने आपको तफसील के साथ इस रिपोर्ट में बताया है। देखिए, सबसे पहले आपको Live Cities ने बताया है कि आखिरकार एक्शन हो गया है, एक्शन हुआ है थाना अध्यक्ष पर और बड़ी कार्रवाई भी हुई है। तो फिर ये पूरी खबर, पूरी जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।